How to recharge mobile by Amazon Pay. So इस मेथड एंड प्रोसेस को किस तरीके से अप्लाई करना है और अपने मोबाइल के रिचार्ज को Amazon Pay का यूज़ करके किस तरीके से कंप्लीट करना है। वेल, जो मेथड मैं आपको बताने वाला हूँ ये आपको 2020 और 2021 दोनों में वर्किंग मेथड होगा। तो यहाँ पर आपको Amazon Pay का यूज़ करने के लिए कोई भी ऐसा अदर प्लेटफॉर्म का यूज़ करने की ज़रूरत नहीं है। इसके लिए आपको बस अमेज़ॉन जो एप्लीकेशन है उसमें आपको अपना अकाउंट क्रिएट करना होगा। बिना अकाउंट क्रिएट किए आप यहाँ पर Amazon Pay के थ्रू ट्रांजैक्शन कंप्लीट नहीं कर पाएंगे। तो Amazon Pay का यूज़ करने के लिए आपको सबसे पहले जाना है अपने अमेज़ॉन के एप्लीकेशन में, और अमेज़ॉन के एप्लीकेशन में जाने के बाद आपको यहाँ पे थ्री डॉट आइकन पे क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद आपको यहाँ पर ऑप्शन मिल जाएगा Amazon Pay का। As you can see, just आपको इस वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद यहाँ पर आपको कई सारा ऐसा ऑप्शन मिलेगा जिसके थ्रू आप अपना ट्रांजैक्शन कंप्लीट कर सकते हैं। I mean Amazon Pay के थ्रू अपने उस ऑनलाइन पेमेंट, यानी कि आपको यहाँ पर ऑप्शन मिलता है अपना बिल्स पेमेंट का, ट्रैवल का, इंश्योरेंस के प्रीमियम को पे करने का, और अपने यहाँ साथ ही में आपको कई सारे ऐसे ट्रांजेक्शन की डिटेल्स जो आप यहाँ पे शो कर सकते हैं। तो यह साथ में आपको यहाँ पर ऑप्शन मिलता है अपना मोबाइल रिचार्ज कंप्लीट करने का। तो यहाँ पर अगर आप इस Amazon Pay का यूज़ करके अगर आप अपना most of the transaction complete करते हैं तो आपको अमेज़ॉन की तरफ से कई सारे ऐसे गिफ्ट रिवॉर्ड्स भी मिलते हैं, ऐसे कैशबैक भी मिलता है, जो कहीं ना कहीं आपका अमाउंट भी सेव होता है। तो फिलहाल अभी यहाँ पे मैं जो रिचार्ज करने वाला हूँ वो मेरा जियो का नंबर है और अपने जियो के नंबर को मैं Amazon Pay का यूज़ करके रिचार्ज करने वाला हूँ। तो डायरेक्टली मैं इस मोबाइल रिचार्ज वाले ऑप्शन पे क्लिक करूँगा। अब उसके बाद यहाँ पर आपको वो मोबाइल नंबर इंटर करना है जिससे आप रिचार्ज करना चाहते हैं। Then इसके बाद आपका नंबर ऑटोमेटिकली फैच करके आपको जो आपका ऑपरेटर है उसका नाम आपको यहाँ पे शो कर देगा और उसके बाद व्यू प्लान्स वाले ऑप्शन पे क्लिक करके आपको प्लान चूज़ करना है। तो जैसे आप नंबर इंटर करेंगे then उसके बाद आपके नंबर के अकॉर्डिंग आपको यहाँ पे डिटेल्स और प्लान शो हो जाएंगे। So let's click on this. So as you can see यहाँ पर मैंने अपना जियो का नंबर इंटर किया। जैसे मैंने नंबर इंटर किया मेरा जो ऑपरेटर का नाम मुझे ऑटोमेटिकली यहाँ पे शो हो गया। अब उसके बाद डायरेक्टली मुझे व्यू प्लान वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है अपने प्लान को चूज़ करने के लिए। So as you can see मेरे जियो के नंबर के अकॉर्डिंग मुझे सारे के सारे जो प्लान्स है वो यहाँ पर शो हो चुके हैं। तो आपको वही प्लान चूज़ करना है जो आपके नीड एंड आपके रिक्वायरमेंट के अकॉर्डिंग है और उसके बाद आपको यहाँ पर अपना रिचार्ज कंप्लीट कर लेना है। सो लेट्स मैं यहाँ पे जो चूज़ करूँगा सबसे मिनिमम वाला जो पैक है वो यहाँ पे चूज़ करूँगा। यहाँ पे जो मैं प्लान चूज़ करने वाला हूँ वो है दस रुपये का, जिसमें सिर्फ बैलेंस रिचार्ज है, जिसमें सेवन रुपीज़ का मुझे बैलेंस मिलेगा। तो मैं यहाँ पर दस रुपये का रिचार्ज कंप्लीट करने वाला हूँ।
So as you can see ये मेरा जियो का नंबर, ये मेरा जियो का नाम और ये है उसका प्लान जो दस रुपये का मैं यहाँ पर रिचार्ज कंप्लीट करने वाला हूँ। अब डायरेक्टली मुझे कंटिन्यू ऑप्शन पे क्लिक करना है। अब उसके बाद डायरेक्टली आप Amazon Pay के यानी कि पेमेंट सेक्शन पेज पर आप रिडायरेक्ट हो जाएंगे। तो आपको यहाँ पर अपना पेमेंट मेथड चूज़ करना है। तो मैं मोस्टली जो अपना पेमेंट मेथड है वो नेट बैंकिंग का ही यूज़ करता हूँ, तो इसलिए यहाँ पे डायरेक्टली मुझे नेट बैंकिंग शो हो रहा है। बट जैसे आप फर्स्ट टाइम Amazon Pay के पेमेंट सेक्शन पेज पर आप रिडायरेक्ट करेंगे तो यहाँ पर आपको ऑप्शन मिलता है क्रेडिट कार्ड, डेबिट कार्ड या तो नेट बैंकिंग या यूपीआई पिन का भी यूज़ करके भी आप अपना ट्रांजेक्शन यहाँ पे कंप्लीट कर सकते हैं। बट यहाँ पे मोस्टली नेट बैंकिंग का यूज़ करके मैं अपना ट्रांजेक्शन यहाँ पे कंप्लीट करता हूँ। तो डायरेक्टली मेरे में मुझे नेट बैंकिंग ऑप्शन शो हो चुका है। तो डायरेक्टली मैं इस नेट बैंकिंग ऑप्शन पे क्लिक करूँगा। तो क्लिक करने के बाद यहाँ पर मुझे बैंक का ऑप्शन शो हो जाएगा। तो यहाँ पर आपको जो भी आपका बैंक है उसे आपको चूज़ कर लेना है और उसके बाद आप वो अपने उस बैंक के नेट बैंकिंग पेज पर रिडायरेक्ट हो जाएंगे। तो मेरे केसेस में मेरा H D F C bank है, तो डायरेक्टली मैं H D F C bank पे क्लिक करूँगा तो मैं अपने H D F C bank के नेट बैंकिंग पेज पर रिडायरेक्ट हो जाऊँगा। अब उसके बाद यहाँ पर आपको अपना जो ऑपरेटर है यानी कि जो आपका बैंक में रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर है वो नंबर आपको चूज़ करना है। तो मेरा जो नंबर अपडेट है बैंक में वो जियो का है, तो डायरेक्टली मैं जियो ऑप्शन चूज़ करूँगा और उसके बाद प्रोसीड ऑप्शन पे क्लिक कर दूँगा। तो जैसे आपका मोबाइल नंबर यहाँ पर वेरीफाई हो जाएगा तो फर्स्ट आपका ये जो Amazon Pay है आपका मोबाइल नंबर वेरीफाई करेगा। तो वेरीफाई वेरीफिकेशन अगर प्रॉपर होगा तो आपको यहाँ पे तीनों में ये वाला ऑप्शन चूज़ करेगा। अब डायरेक्टली आपको कंटिन्यू ऑर्डर पे क्लिक करना है। So now as you can see ये है मेरे बैंक का डिटेल जो यहाँ पे है और उसके नीचे है डायरेक्टली मुझे पे वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है ten rupees. So let's click on this. So as you can see finally जो मेरा रिचार्ज है दस रुपये का वो यहाँ पर कंप्लीट हो चुका है। As you can see paid to Jio ten rupees amount. So ये है सिंपल सा मेथड अपने मोबाइल रिचार्ज को कंप्लीट करने का। इस सिंपल मेथड का यूज़ करके आप Amazon Pay से अपना मोबाइल का रिचार्ज कंप्लीट कर सकते हैं। So this will help you in 2020 and 2021. So this is the way to recharge mobile by Amazon Pay. I hope you like this information.